आप रोस कुछ ऐसी चीज़ें यूज करते हो जिनके खूफिया सेक्रेट्स आपको आँच तक पता नहीं थे आपके बॉडी में ऐसा कौन से साइन्स है जिनने देखे आप क्या सकती हो कि आप एक जीनियस हो तो वीडियो के एंड तक बने रहे ना और चैनल पर सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना क्या प्चानते हो आप चो पजामा डेली पहनते हो असल में वो आपकी जाम बचाने के लिए बना था World War 1 के टाइम पर लोग रात में बड़े बड़े गाउन पहन कर सोया करते थे मतलब ऐसे टाइब किया और वोर के टाइम पर तो रात को हमले होते रहते थे जिनके वाज़े से तुरंद घर से निकल कर फागना पड़ता था लेकिन ये करना गाउन्स में पहुत मुश्किल होता था इसलिए World War 1 के टाइम पर जामास को इन्वेंट किया गया था जिससे लोग कोई एस ट्रक के टाइम पर जल्ली से भाग सके क्या आप जानती हो Google के इस छोटे से बटन I'm feeling lucky की वज़े से गूगल को एक साल में 900 करोड का लाउस उठाना पड़ा था 2010 से पहले इस बटन का पहुत ही importance था क्योंकि जैसे ही user अपनी query डाल कर ये बटन दबा कर search करता तो Google टॉप search दिखाता बिना ads और sponsors की जिससे लगभख 2007 में एक percentage लोगों ने इस feature का use किया जिसकी वज़े से जो पैसा Google उन ads से कमाता था वो नहीं मिला इसलिए Google को 900 करोड का loss हुआ लेकिन उसके बाद 2010 में Google ने इसका feature चेंज कर दिया लेकिन इस बटन को ऐसे ही याद के लिए रहने दिया तब उसका प्रेजिडेंट चार काप्स में पैसे भरके और फिर उसके बाद हेलिकॉप्टर में पैसे भरके उड़ गया जबकि पैसा इतना था कि पूरा भलनी के बाद भी काफी पैसा पहार रह गया और उसे ऐसे भागना पड़ा इस दुनिया की सबसे शांत जगर जिसे एनकोई चेंबर कहा जाता है यह जखा इतनी शांत है कि यहाँ पर आप अपनी पलक जपकानी की अवास पी सुन सकती हो लेकिन यहाँ कोई भी इंसान 45 मिनेट से ज्यादा रूप नहीं सकता क्योंकि इंसान को बैलन्स और चलने के लिए आस पास की साउंड की सरूरत होती है जो यहाँ पर नहीं होता जिसके जैसे यहाँ पर लंबे टाइम तक खड़े रहना बहुत मुश्किल होता है और अगर आप भी किसी एरिया में रहते हो जहाँ बहुत ही, मतलब बहुत ही शांती है तो ऐसा शायद वहाँ भी हो सकता है आपने फैर्फ डूपलिसिस को देखा ही होगा और आपने उनके गलवस को भी देखा होगा वो गलवस असल में पिंक अलंके होता है लोगों को अवेर करने के लिए प्रेश कैंसर की बारे में यह ऐसा करते है और वो टाइम से अपना ट्रीटमेंट करवा सके इसलिए भी यह ऐसा करते है यूँकि बहुत सारी फीमेल को यह पता ही नहीं होता कि हमें यह प्रॉबलम है यह टारेक्ट अपने गाहे से ऐसे दूद उड़ा रहे थे अहां बोलोगे कि यह प्रॉटेस्ट है किस चीज़ का यह प्रॉटेस्ट दूद के प्राइसिस को लिए करता क्योंकि 2008 में 100 लिटर दूद का प्राइस 3,171 रुपे हो गया था जिससे 2009 में 2536 लुपे कर दिया गया हने कि रेट बढ़ने के चकर और कम कर दिये गया जिससे फार्मर्स पहुत गुस्सा हो गया और यह सफेट प्रॉटेस्ट शुरू कर दिया 9, क्या आप जानती है उस्टाफिश, स्क्वेर फिश भी हो सकती है मतलब ऐसे से ऐसे तिकन बहुत से लोगों को लगता है कि यह किसी जनेटिक डिस ओर्डर की वज़े से होता है जबकि रियल में एक पूरी स्पीसीज है स्टाफ फिश की, जो स्क्वेर शेप में होती है वैसे क्या आप कोई बात पहले भी पताती कमेंड में मुझे सरूर बताना क्योंकि मैं सब की कमेंड्स देख रहा हूँ भाई धर्ती पर जैसे ही बोच बढ़ता है धर्ती अपने आपको साफ कर लेती है क्योंकि ऐसा एक बान नहीं पांच बार हो चुका है अगर की हिस्ट्री में पांच बार बहुत उंचे लेवल पर प्लांट्स और अनिमल्स खतम हो चुके हैं और सिर्फ 6 करोड साल पहले लगभग 50% प्लांट्स और अनिमल्स खतम हो गये थे लेकिन सबसे शौकिंग बात तो यह है कि अब हम 6 स्टेज में आ चुके हैं तो आपको क्या लगता है कि हम इससे और कम कर पाएंगे ने में सब्साइब आपने किसी स्पोर्ट्स मैच में या किसी पॉलिटिशन के रैली के दौरान कि ऐसा बड़ा सा हाथ देखा होगा मनलब ऐसा साइन देखा होगा यह ज़्यादा तो अमेरिका में ही देखने को मिलता है लेकिन यह हाथ का मतलब क्या है और इसे आकर किस ने बनाया था असल में इस हैंड को फोर्म फिंगर के नाम से भी जाना चाता है जिस एपनी फेवरिट टीम को सपोर्ट करने के लिए यूज किया जाता है जैसे इंडिया में बोट्स और टी शर्ट पहन के किया जाता है और इस चीज को पहली बाद 1971 में इसके फाउंडर स्टीव चेमलल ने बनाया था जिनने एक हाई स्कूल मैच के दोवान इनकी फेवरिट टीम को सपोर्ट